हेलो स्टूडेंट, यह है एक्सरसाइज 7E और ये बुक है SWA ADHYAN, ठीक, AKAL ACADEMY KAJRI में ये बुक चलती है और ये बच्चा है सिक्स, सेवेंथ क्लास में और आज हम डिस्कस कर रहे हैं 7E। तो 7E में सबसे पहले दिया है पहला क्वेश्चन। पहले क्वेश्चन में दिया एक टेबल टाइप का दिया हुआ है एक्चुअली 7E में, ये 7E में ये टेबल दी हुई है ऐसे करके, ठीक है। तो इस टेबल को अलग अलग लिख लो, जैसे पहले में सीपी दिया हुआ है, फिर एसपी दिया हुआ है, प्रॉफिट पूछा है। अगर प्रॉफिट हुआ है तो प्रॉफिट परसेंट बताओ, अगर लॉस दिया है तो लॉस परसेंट बताओ। दोनों में से कुछ एक ही हुआ होगा, या तो प्रॉफिट हुई है और या लॉस हुआ है। तो हमने इस क्वेश्चन को अलग अलग ऐसे लिख लिया। पहले क्वेश्चन के पहले पार्ट में ए वाला पार्ट है, तो ए वाले पार्ट में दिया है सीपी बराबर 700, एसपी बराबर 650। तो इसमें पूछा है कि क्या लॉस हुआ है कि प्रॉफिट हुआ। तो देखो बेटा, अगर कोई चीज़ हमने जितने पर खरीदी है, ठीक, और जितने पर बेची है, तो अगर हमारा सीपी एसपी से कम है, ठीक, यानी जितने की खरीदी है और जितने की बेची, तो बेची हमने ज़्यादा की है, खरीदी कम की, तो हमें प्रॉफिट होगा, ठीक। लेकिन अगर हमने कोई चीज़ खरीदी ज़्यादा की है और हमने बेची कम की है, उस केस में हमें लॉस होगा, ठीक। तो तुम इस क्वेश्चन में देख सकते हो कि 700 की कोई चीज़ खरीदी है और बेची है 650 रुपीज़ की, ठीक। तो जाहिर सी बात है ज़्यादा की खरीदी और कम की बेच रहे हैं, तो हमें लॉस होगा। अब हम बात करते हैं कि लॉस हमें हुआ कितना। तो क्या करोगे, सीपी माइनस एसपी, ठीक। उस केस में क्या करोगे भाई, जो बड़ा होगा उसमें से छोटा नंबर घटाओगे। तो यहाँ पे सीपी हमारा ज़्यादा है, कितना है 700, और बेचा हमने कितने का है 650 रुपये का, तो यानी कि 50 रुपये का हमें लॉस हुआ है, ठीक। अब लॉस परसेंट निकालो, तो लॉस परसेंट का फार्मूला होता है loss upon loss upon CP into 100। तो लॉस हुआ हमें हुआ है 50 रुपये का, सीपी 7, ठीक, और ये दो जीरो, दो जीरो से दो जीरो काट दीजिए, ठीक है, तो बचा 50/7, ठीक, इतने परसेंट का हुआ है। लेकिन अक्सर करके हम ना मिक्स फ्रैक्शन में इस आंसर को रखते हैं या पॉइंट में निकाल लो, ठीक है। सेवन सेवन जा वन अपॉन सेवन परसेंट, ठीक है, सेवन सेवन जा, तो ये हुआ seven whole one by seven percent, ठीक। तो ये क्वेश्चन हो गया। अब हम अगला क्वेश्चन की बात करते हैं। इसमें देखो सीपी कितने का है, मतलब कोई चीज़ कितने रुपए की खरीदी गई, 480 रुपीज़ की खरीदी गई।
इसमें उसको लॉस हुआ है कितने का, फोर्टी रुपीज़ का। इसका मतलब कितने का बेचा गया होगा। एसपी क्या है, एसपी, एसपी होता है सीपी प्लस लॉस। अगर हम कोई चीज़ लॉस में बेच रहे हैं तो सीपी में से, सीपी में से क्या करेंगे, लॉस को घटा देंगे। अगर हमें पता करना कि कितने की बेची, तो यानी फोर हंड्रेड एट्टी रुपीज़ की खरीदी है, चालीस रुपये का घाटा हुआ है, तो उसने कितने की बेची होगी, फोर हंड्रेड फोर्टी रुपीज़ की उसने बेची होगी। हम्म? अब हमें लॉस परसेंट निकालना है, ठीक। लॉस परसेंट, लॉस परसेंट कैसे निकालोगे, ऊपर आएगा लॉस और नीचे आएगा सीपी। सीपी दोनों केस में आएगा, नीचे तो सीपी ही रहेगा, ठीक है ना। जब भी हम कंपेयर करेंगे तो सीपी से कंपेयर करेंगे, ना कि एसपी से। तो ये आएगा हंड्रेड, ठीक है। तो लॉस हुआ है हमें कितने का दिया है फोर्टी, और सीपी कितने का था फोर हंड्रेड एट्टी, और ये जीरो, ठीक है, दो जीरो। तो एक जीरो से एक जीरो काट दो, फोर वन जा फोर, फोर टू जा, है ना। अब फिर फोर से काटो, फोर थ्री जा और फोर ट्वेंटी फाइव जा, तो आ गया ट्वेंटी फाइव बाई थ्री। अब इसको अगर सही करके लिख दो, थ्री एट जा वन बाई थ्री, इस मिक्स फ्रैक्शन में कर लो, ठीक है। ये आएगा four and one, twenty five by three, okay. अब हम इस क्वेश्चन की बात करते हैं, बी वाला है, C P equal to five hundred rupees दिया है, ठीक है ना। मतलब कोई चीज़ हमने पाँच सौ रुपये की खरीदी, ओके, और हमें इस पे ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का प्रॉफिट भी चाहिए, तो बताओ हम कितने की बेचेंगे। तो एस पी इक्वल टू होगा सी पी प्लस प्रॉफिट, तो सी पी फाइव हंड्रेड और प्रॉफिट हमें चाहिए पच्चीस रुपये का, यानी हम बेचेंगे पाँच सौ पच्चीस रुपये की, फाइव हंड्रेड ट्वेंटी फाइव रुपीज़ की। अब हमें प्रॉफिट परसेंट चाहिए, ठीक है ना, बात समझ में आ रही। अब हमें प्रॉफिट परसेंट चाहिए, ठीक, प्रॉफिट परसेंट, तो प्रॉफिट परसेंट कैसे निकालोगे, P upon C P into hundred. P का मतलब प्रॉफिट पच्चीस, और सी पी कितने का बन गया, ये पाँच सौ है, ठीक है, और इंटू हंड्रेड, ठीक है। तो दो जीरो से दो जीरो काट दो, फाइव वन जा फाइव, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, तो कितना आ गया, फाइव परसेंट प्रॉफिट हुआ है। अब ये वाला क्वेश्चन देखिए, ये हम सॉल्व कर रहे हैं सेवेंथ ही सेवेंथ क्लास का SWA ADHYAN बुक है, ठीक है, AKAL ACADEMY KAJRI में चलती है और इस समय हमारे सारी AKAL ACADEMY की स्कूलों में चलती होगी सेवेंथ क्लास में। तो अच्छा, अब इस क्वेश्चन को ध्यान देना, कोई चीज बेची जा रही है सेवन हंड्रेड सेवेंटी की, ठीक, उसमें बेचने वाले ने सेवेंटी रुपीज़ का प्रॉफिट भी कमाया है। बताओ वो कितने की खरीद के लाया होगा। तो अगर हमें सीपी निकालना है तो क्या करेंगे, एसपी में से, यानी एसपी का है सेलिंग प्राइस, इसमें से प्रॉफिट को घटा दो, पता चल जाएगा कि वो कितने की लाया था। यानी 770 में से अगर हम 70 रुपीज़ माइनस कर दें तो पता चलता है कि वो 700 रुपीज़ की लाया होगा। तो यानी कि अगर हमें प्रॉफिट परसेंट निकालना हो तो हम क्या करेंगे, प्रॉफिट परसेंट अगर निकालना हो तो क्या करेंगे, profit, profit upon CP into hundred, profit upon CP into hundred. Profit है कितने का, सेवेंटी रुपीज़ का, सीपी है सेवन हंड्रेड, ठीक, और इंटू हंड्रेड, ठीक, दो जीरो से दो जीरो काट दिया, सेवन वन जा सेवन, सेवन टेन जा, तो कितना आया टेन परसेंट प्रॉफिट। कितना आ गया, टेन परसेंट प्रॉफिट। अब हम ये क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। इसमें सीपी है नाइन हंड्रेड रुपीज़, मतलब कोई चीज़ नौ सौ रुपये की खरीदी गई और बेचने पर हमें सिक्सटी रुपीज़ का लॉस हुआ, यानी हमने कितने का बेचा होगा। S P equal to C P में से लॉस घटा दो, ठीक, उतने का बेचा होगा। ये नौ सौ रुपये की चीज़ साठ रुपये के लॉस पे, यानी कितना आया, एट हंड्रेड, कितना आया बताते नहीं, सब कुछ हमें ही करना पड़ता है। हम्म, एट हंड्रेड फोर्टी रुपीज़, ठीक है। तो हमें क्या निकालना है, आ, हमें निकालना है लॉस परसेंट। लॉस परसेंट तो क्या आएगा, loss upon CP into hundred. Loss कितने का हुआ है, कितने का लॉस हुआ है बेटा, साठ रुपए का, और खरीद के कितने का लाए थे, नाइन हंड्रेड रुपीज़ का, और इंटू हंड्रेड, दो जीरो से दो जीरो काट दिया, ठीक। थ्री से करो, थ्री थ्री जा और थ्री टू जा, तो ट्वेंटी बाई थ्री आया। हम्म, इसको सही करेंगे, थ्री सिक्स जा eighteen, two by three, three six जा eighteen and two twenty by three, ये इतने का लॉस हुआ। तो।